और भी आने वाले समय में हम काफ़ी सारी वीडियो बनाएँगे, तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आप हमारी ट्रैक्टर पार्ट्स की और भी अन्य एसेसरीज की वीडियो देख सकें। तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। हम आने वाले समय में बहुत सारी काफ़ी वीडियो बनाएंगे आपके लिए।
आप इनसे संपर्क करने के लिए इन फ़ोन नंबर्स पर फ़ोन कर सकते हैं। सारा का सारा एड्रेस दिया गया है तो आप आसानी से आप पहुंच सकते हैं। साथ ही साथ आप अगर आपको मैं दिखाऊं तो ये एक तरह से मैप भी दिया हुआ है जिससे कि आप आसानी से यहाँ इनके पास में पहुंच सकते हैं। नमस्कार साथियों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं प्रवीण प्रताप सिंह <clears throat> आज एक ऐसी जगह पे हूँ जहाँ पर ये जो आपको पार्ट्स दिख रहे हैं या जो इक्विपमेंट दिख रहे हैं आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाले हैं, क्योंकि हमारे जो किसान भाई हैं उन्हें आटा चक्की है, स्पिलर स्पिलर है या फिर अन्य चीज़ें जो कृषि से संबंध रहती हैं उनके लिए इंजनों की आवश्यकता होती है। और मैं जहाँ पर हूँ आपको यहाँ पर ट्रैक्टर के पुराने इंजन, नए इंजन बहुत ही कम कीमतों पर और बहुत अच्छा काम करने वाले इंजन मिल जाएंगे। तो इसके लिए मेरे साथ में यहाँ पर शिवम जी होंगे, उनसे बातचीत करेंगे किस तरह के इंजन है और क्या स्टार्टिंग रेंज हमें इन इंजनों की मिल जाती है और किस किस काम हमारे ये इंजन आ सकते हैं। मेरे साथ में शिवम जी हैं। शिवम जी, आप एक बार ज़रा पहले तो अपना परिचय दे दें और अपनी शॉप का एड्रेस वगैरह बता दें, जिससे कि जो भी हमारे किसान साथी आपसे संपर्क करना चाहें या आपके पास आना चाहें आसानी से आ सकें।
किसान भाइयों को पहले तो मेरा नमस्कार। किसान भाइयों, मेरी दुकान ये पड़ती है आगरा के अंदर प्रतापपुरा में, हजारी लाल जैन ट्रैक्टर पार्ट्स के नाम से दुकान है। और हमारे यहाँ ट्रैक्टरों से संबंधित आपको इंजन, जनरेटर, ट्रैक्टरों के स्पेयर पार्ट्स, टायर, ट्यूब, ट्रैक्टरों के सारे पुर्जे, बोनट, बॉडी पार्ट्स, मडगार्ड, आपको कुछ भी चाहिए हो, गेयर गिरारी है, आपको सब सामान हमारे यहाँ मिलता है। आज हम वीडियो बनाई है जो आपको इंजनों के लिए बनाई है, तो आज हम आपको इंजनों के बारे में बताएंगे। यह इंजन जैसे कि भाई साहब ने बताया, आइसर के इंजन रहते हैं, air cooled engine, water cooled engine, जैसे भी आपको चाहिए। एयर हाँ जी,
अच्छा, एक एक चीज़ थोड़ा सा बीच में रोकूंगा मैं। जो अपने पास ये इंजन है किस किस उपयोग में हमारे जो किसान भाई हैं ले सकते हैं इन इंजनों को?
ये इंजन आपका आराम मशीन के लिए लगा सकते हो, लकड़ी काटने के लिए, चक्की के लिए लगा सकते हो, आटा पीसने के लिए और स्पेलर के लिए और पानी के लिए, बहुत सारी घरेलू कामों में भी आता है इंजन। इससे फिर आप ऑल्टरनेटर लगा करके जनरेटर सेट भी बना सकते हो, जो कि आपका मैरिज होम में इनमें लगता है जनरेटर करंट निकालने के लिए, किसी भी काम में ले सकते हो आप।
हम्म मतलब मल्टीपर्पज काम में ये।
बिल्कुल, सबसे ज़्यादा यही इंजन की डिमांड रहती है, आइसर की सबसे ज़्यादा यही रहता है।
हम्म
और इसका एवरेज भी बहुत अच्छा रहता है और और ट्रैक्टरों के इंजनों के मुकाबले इसका काफ़ी एवरेज बहुत अच्छा रहता है।
अच्छा।
या एक सिलेंडर जो बाईस एच पी का इंजन इसका रहता है, तो आपका घंटे के अंदर एक से सवा लीटर का एवरेज लेता है, लोड लोड के ऊपर, कितना भी लोड हो उसके ऊपर ये लेता है।
हम्म तो ये जो आपके पीछे रखे हैं सारे के सारे नए इंजन हैं कि पुराने हैं?
ये सब न्यू इंजन है, पेटी पैक ब्रांड न्यू इंजन है ये। ये आइसर तीन सिलेंडर के इंजन है सारे, पचास एच पी, उनतालीस एच पी, साठ एच पी, ये सारे इसमें मिक्स हैं।
अच्छा, पेट ये सारे सारे आईसर के हैं तीन सिलेंडर में।
हाँ इसमें एयर कूल्ड भी है, वाटर कूल्ड भी दोनों है। ये जैसे कि एयर कूल्ड इंजन है और ये आप देख रहे हो ये वाटर कूल्ड है।
अच्छा।
इसके साथ रेडिएटर का उपयोग होता है, पानी साथ में चलता है, पानी से ठंडा होता है।
ये वाला? हम्म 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 हम्म।
ये एयर कूल्ड है, इसमें देखो आप ये पंखा लगा हुआ है, ये ब्लोवर सपोर्ट, ये ऑटोमेटिक ठंडा होता है।
अच्छा।
इसमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, जिसमें रेडिएटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
हम्म।
जैसे कि आप ये दिखाइए, ये देखिए ये पंखे लगे हुए हैं, इसके अंदर तीन पंखे हैं, तो ये ऑटोमेटिक ठंडा होता है।
हम्म जैसे ये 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 वाला। हम्म।
इसमें पानी का मेंटेनेंस की टेंशन नहीं रहती है कि आपको पानी का ध्यान रखना है।
हम्म। हम्म।
और जो वाटर कूल रहता है उसके अंदर आपको पानी डालने की आवश्यकता बहुत रहती है।
अच्छा जैसे price की बात करें तो अपने पास स्टार्टिंग price क्या हो जाती है इंजनों की?
स्टार्टिंग price पुराना इंजन अगर आप लेते हो तो मेरे पास पच्चीस तीस हज़ार से स्टार्टिंग है, पर जैसी कंडीशन होगी उसकी वैसी रेंज आपकी बढ़ती जाएगी, या चालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार, पचास हज़ार।
हम्म, और नए इंजन में स्टार्टिंग price क्या है?
और नया इंजन आपको नब्बे हज़ार, एक लाख, सवा लाख जैसा इंजन है, कुछ एच पी के हिसाब से रहता है उसका, और कम बात है।
ये तो स्टार्टिंग price हो गई।
हाँ जी।
अब जैसे आपने बताया एक तो ये एयर कूल्ड ठीक है और ये वाटर कूल्ड।
जी। हाँ जी।
तो एयर कूल्ड और वाटर कूल्ड में करीब price में कितना अंतर आ जाता होगा?
नहीं, ऐसा ज़रूर नहीं है कि इसमें कुछ चीज़ सस्ती भी है, जैसे कुछ एयर कूल्ड में मॉडल सस्ते भी हैं, कुछ महंगे वाले भी हैं।
नहीं या, या ऐसे बात कर लें कि एयर कूल्ड की स्टार्टिंग price क्या है?
सब एच पी के हिसाब से रहता है। एयर कूल्ड का कोई इंजन नब्बे हज़ार का भी है आपको, कोई एक लाख बीस हज़ार का भी है, और वाटर कूल्ड में कोई इंजन पचासी हज़ार का है, कोई एक लाख का है। तो ये तो कस्टमर हमारा फ़ोन नंबर इसमें दिया गया है, कार्ड आप देख करके नंबर कॉल कीजिए।
हम्म।
कोई भी जानकारी चाहिए तो हमसे संपर्क कर सकते हैं, आपको सारी डिटेल दी जाएगी।
मतलब डिटेल जानकारी के लिए आपसे एक बार संपर्क करना होगा।
हाँ, व्हाट्सएप पर भी दे सकते हैं आपको, कॉल करना चाहो तो कॉल भी कर सकते हैं।
अच्छा अच्छा। ये तो सारी सारी यहाँ पे नए इंजन है।
जी।
पुराने इंजन भी एक बार जरा दिखा दीजिएगा।
जी बिल्कुल, आइए पुराने भी दिखाते हैं।
ये सारे आप लोग ये देख लीजिए भाई भाई लोगों ये सारे सारे इंजन यहाँ पर ये इनके पास ये सारे वाटर कूल्ड में एयर कूल्ड में सारे इंजन ये तीन सिलेंडर में है यहाँ पे ये।
हाँ जी।
अच्छा ये ये टर्बो लगा हुआ है क्या इनमें?
हाँ जी, ये टी सी चार्ज है टर्बो, ये वाले टर्बो वाले इंजन है।
अच्छा ये टर्बो वाले। हम्म।
और ये वाले इंजन जो आप देख रहे हो, एक इसमें कुछ रखे हुए हैं, नॉन टर्बो भी है। ऐसे एक इंजन ये है नॉन टर्बो, ये ये है, ये रेड वाला टर्बो चार्ज।
हम्म। हम्म। तो जिस तरह का इंजन आप चाहो यहाँ पर नॉन टर्बो और टर्बो दोनों तरह के इंजन आप यहाँ पर आ, ले सकते हो। आपको यहाँ पर एक सिलेंडर में सिंगल सिलेंडर में 22 एचपी तक का भी इंजन मिल जाएगा। आप ये देख पाओगे एकदम से ये नया इंजन है और ये सिंगल सिलेंडर 22 एचपी का इंजन है। इसके साथ साथ 22 एचपी के अलावा भी आप देखोगे तो यहाँ पर ये इनके पास में 12 एचपी में भी छोटे इंजन है। ये इंजन भी आपको 12 एचपी में मिल जाएगा। तो आपकी जैसी आवश्यकता है, जैसी ज़रूरतें हैं, उसके हिसाब से इनके पास एक से एक इंजन, एक से एक आइटम आपको मिल जाएंगे। बस आपको ज़रूरत है यहाँ पर विजिट करने की और इनसे संपर्क करने की। आपकी जो भी ज़रूरतें हैं, सारी ज़रूरतें यहाँ पर एक जगह आकर हजारी लाल जैन जी के पास ये जो शॉप है शिवम भाई की, यहाँ पर आपको सारी ज़रूरतें आपकी खेती बाड़ी से संबंधित या अन्य व्यवसाय से संबंधित पूरी हो जाएंगी। इसके साथ ही साथ अगर आप नया इंजन नहीं लेना चाहते, आपको लगता है नया इंजन आपकी क्षमता से बाहर है, आप उतना इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, तो आपको यहाँ पर ये पुराने इंजन भी मिलते हैं। सारे के सारे आइसर के सिंगल सिलेंडर ये आप देख पाओगे इंजन है। शिवम भाई जरा इनके बारे में और बताइएगा कि ये किस तरह से इंजन है और क्या-क्या ज़रूरतें इनसे अपने किसान पूरी कर सकते हैं।
यह इंजन आप जो देख रहे हो ये एनसी इंजन है, यह ट्रैक्टरों के खुले हुए इंजन है और यह इंजन आप देख रहे हो रिकार्डो इंजन है।
हम्म। अच्छा। अच्छा, थोड़ा सा एक चीज और, एनसी और रिकार्डो इन दोनों का अंतर एक बार समझा दीजिए।
हाँ जी, इसमें एक तो नोजल का फर्क रहता है, हेड का फर्क रहता है और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है ये वाला रिकार्डो इंजन।
रिकार्डो।
अभी जो सभी ट्रैक्टर हाल में बन रहे हैं, कंपनी आइसर कंपनी बना रही है, वो रिकार्डो इंजन बना रही है।
हम्म हम्म।
जैसे कि B S three, B S four, B S six का निकलती है गवर्नमेंट, उसी तरीके से इसका सिस्टम है।
हम्म हम्म।
ये पहले आते थे सादा इंजन, फिर ये एनसी हुए, एनसी के बाद फिर ये इंजन रिकार्डो किए गए हैं।
अच्छा। रिकार्डो हो गए।
हाँ, अभी 2006 से ट्रैक्टर के अंदर यही रिकार्डो इंजन आ रहा है आज तक, 2023 तक यही इंजन कंपनी दे रही है।
तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ये सारे के सारे ये पुराने इंजन हैं।
और आपको जैसे कि ये महिंद्रा के हैं, आपका स्वराज के हैं, सोनालिका के हैं, मैसी के हैं, सभी ट्रैक्टरों के इंजन हमारे पास पुराने आपको अवेलेबल हैं। किसी भी हाँ
मतलब जरूरी नहीं कि आयसर का ही है, जो आप अगर आप किसी की पसंद महिंद्रा है तो महिंद्रा का भी मिल जाएगा और अन्य दूसरे ब्रांड है उनका भी किसी को पसंद है तो वो मिल जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, सारे ही ट्रैक्टरों के मिलेंगे हमारे पास। बिल्कुल
आप जनरेटर सेट की भी बात कर रहे थे, तो अपने पास कोई जनरेटर सेट तैयार है क्या?
बिल्कुल, देखो ये ये रखा हुआ है सिंगल सिलेंडर में पंद्रह के वी का सामने।
अच्छा।
हाँ जी, इसमें पंद्रह के वी का अल्टरनेटर लगा हुआ है, प्योर कॉपर बाइंडिंग का, ये आप देख सकते हो।
हम्म।
ये दिखाइए, थ्री फेस है।
हम्म, अच्छा, ये
हाँ जी,
ये तो इसमें जो इंजन यूज किया है आयसर का ही है,
आईसर का बाईस एच पी का रिकार्डो इंजन है, नया इंजन लगा हुआ है इसके साथ।
नया इंजन लगा के आप ये जनरेटर सेट भी देते हो।
बिल्कुल
तो ये तो सारी सारी इंजनों की स्थिति थी कि शिवम भाई के पास आपको इस तरह के इंजन मिल जाएंगे, ये इस तरह की चीजें मिल जाएंगी। आप लोग अगर अन्य पार्ट्स के बारे में भी जानना चाहते हो, अन्य पार्ट्स के बारे में भी जानकारी करना चाहते हो तो आप कमेंट करके बताइएगा। शिवम भाई के साथ हम उन पार्ट्स को भी दिखाएंगे। ट्रैक्टर से संबंधित हर पार्ट इनके पास मिल जाता है, बहुत ही कम कीमतों में आप, आपको मिलता है। जो थोक के रेट हो तो एक तरह से आप मानिए उन कीमतों पर मिल जाता है। काफ़ी दूर तक इनका काम है। आप चाहो तो ये ट्रांसपोर्ट के द्वारा आपके पास भिजवा भी देंगे। आपको बस ऑर्डर देना है, आप आके देखना चाहते हो आके देखिए, और अगर आप बाहर से भी आप मंगाना चाहते हो तो व्हाट्सअप कॉल से या फिर फोटो के माध्यम से, ऐसा हो सकता है क्या?
बिल्कुल बिल्कुल,
तो ऐसा भी आपके लिए हो सकता है कि आप उस तरह से भी इनको ऑर्डर दे सकते हैं।
काफ़ी दूर तक, काफ़ी दूर दूर तक माल हमारे यहाँ से जा भी रहा है आपका।
हम्म।
कर्नाटका, तेलंगाना, तमिलनाडु, इधर गुजरात, बिहार, सब जगह माल हम होम डिलीवरी भी देते हैं।
अच्छा।
बाई ट्रांसपोर्ट यहाँ से माल जाता है हमारे यहाँ से।
हम्म।
और भी आने वाले समय में हम काफ़ी सारी वीडियो बनाएंगे, तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आप हमारी ट्रैक्टर पार्ट्स की और भी अन्य एसेसरीज की वीडियो देख सकें। तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। हम आने वाले समय में बहुत सारी काफ़ी वीडियो बनाएंगे आपके लिए।